नमस्कार, आप देख रहे हैं Chaupal Samachar. Chaupal Samachar की हर खबर समाज पर करती है असर। और आज मैं इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं, ये भी खबर समाज से जुड़ी हुई है और ऐसी समाज, ऐसे समय की समाज जो पौराणिक कथा के रूप ले चुकी है, इस समाज की बात यहाँ पर आज भी वास्तविकता है। मैं पहुंचा हूं, हमारी टीम आई है Chaupal Samachar की, थावे भवानी के मंदिर के पास में रहषु, जो भक्त रहषु जिनका नाम है, जिनके नाम से थावे भवानी जानी जाती है, जिनके नाम से थावे भवानी जिनके आह्वान पर यहाँ पर आ गई थी, वो भक्त रहषु जो समाज के लिए जो अकाल पड़ा था, अब तो दर्शकों को पहले कहानी मालूम है कि अकाल पड़ा था तो उस समय इन्होंने अपने शक्ति से या माता के आशीर्वाद से उस अकाल के समय में भी बासमती चावल गरीबों को खिलाते थे, ऐसी कहानी है। और यह कहानी वर्तमान समय में भी उसकी वास्तविकता का स्वरूप है, मैं आपको दिखाऊंगा। ऐसे में पहले आपको मंदिर का दर्शन करा दूं और साथ ही साथ यहाँ पर जो बाबा हैं उनसे भी हम बात कर आपको बताएंगे कि क्या यहाँ पर कहानी है और क्या उसकी वास्तविकता है। दर्शकों को मैं जरूर एक बात कहना चाहूँगा, देखिए मैं बार बार समाज की बात करता हूँ, बार बार मैं आप सभी को कहता हूँ, तो देखिए हर जगह हर जगह वो बातें मिलेगी और ये वास्तविकता है। हम आप सभी आज इस इस जीवन में जो व्यक्तिगत रूप से सोचते हैं वो बात नहीं है। पहले भी लोग समाज के बारे में सोचा करते थे, आज भी लोग समाज के बारे में सोचा करते हैं। आज भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं, मैंने पहले भी आपको वीडियो दिखाया और अभी भी मैं कई सारे जगहों पर मैं जाने वाला हूँ जहाँ पर दिखाऊँगा कि लोग समाज के लिए आज भी काम करते हैं। तो आज यहाँ पर मंदिर का दर्शन करें और इसकी जो मान्यता है आप भी देखेंगे, जब सुनेंगे, जब समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितनी बेहतर है ये बातें। ऐसे मैं आपको मैं, मैं आपको ज़रूर यहाँ पर पूरी बातें को दिखाते समय मैं आपसे आग्रह करूंगा कि ये भावनात्मक है, इस पर कहीं से भी जो जो बातें जैसे हम लोग वैज्ञानिक हैं, और और मैं ये भी कहूँगा कि विज्ञान विज्ञान भी उसी अध्यात्म से ऊपर की चीज़ कहें या उसके बराबर की कहें या नीचे जो भी है, विज्ञान विज्ञान का अलग महत्व है और अध्यात्म का अलग महत्व है। आपको कई बार मैं ये भी कहना चाहूँगा, देखिए मैं मैं इसीलिए कहता हूँ कि आप सभी, हम सभी सोचें, समझें और इसको दिल से भावना से जोड़ें। जब आप इसको दिल से भावना से जोड़ेंगे तब आपको इसकी वास्तविकता का एहसास होगा। पर आनंद आ रहा है और मैं आपको लिए चलता हूँ सीधे रहसू जी के पास और वहाँ पर देखिए कि आज भी वो ध्यान मुद्रा में है और उनकी माता माता जी का जो जो कंगन है जो दिख रहा है, पहले प्रणाम करते हैं हम उनको। और आप सभी, हम दर्शकों से भी कहना चाहेंगे आप प्रणाम करें। और इनकी जो सामाजिकता थी, समाज के प्रति जो इनकी जो इन्होंने अपना दायित्व का निर्वहन किया है, वो उसका स्वरूप आज भी यहाँ पर दिखता है। देखिए कंगन, आप ध्यान से, मैं जरूर कहूँगा कैमरा आप रमेश जी आप उनको थोड़ा जूम करें कि माता का कंगन उनके माथे से निकला है। और यही आखिरी जो कहानी जो आती है बाद में कि माता जब यहाँ प्रकट हुई तो उनका हाथ कंगन के साथ दिखा था और उसके बाद जो राजा थे यहाँ पर मनन सेन जी, उनका सारा कुछ नष्ट हो गया था। तो वो सारी बातें हैं। ऐसे मैं यहाँ पर जो बाबा हैं उनसे मैं बात करके ये जानकारी लेना चाहूँगा कि क्या यहाँ पर कहानी है। बाबा जी आपका एक बार परिचय है दर्शकों को बताएं।
मेरा नाम बाबूराम दास हुआ। मैं थावे चित्तूटला के निवासी हूँ, गोपालगंज जिला है।
जी। जी।
मैं इस मंदिर का रहसु भवानी मंदिर का पुजारी हूँ।
ये बाबा की कहानी जो है आज से अढ़ाई हज़ार वर्ष पहले की है। कौरू कमच्छा के देवी जो है भ्रमण में आई थी यहाँ। तो यहाँ जब आई थी तो यह जगह जो थावे का है, देवी को बहुत अच्छा लगा। तो देवी ने यह विचार किया कि मैं अपना मंदिर यहाँ निर्माण कराऊँ। तो माध्यम खोजने तो माध्यम खोजते खोजते इसी नगर में आई, जो भवानीपुर जगह का नाम है। भवानीपुर में एक चमार जाति की लड़की थी मुनिया, जो कि एकदम सीधा साधा भोला भाला जिसे कहते हैं वो थी। तो उसी से देवी ने अपना रूप बदल कर बुढ़िया का रूप धर कर उनसे बातचीत किया। तो मुनिया बोली कि आप तो दादी नानी की उम्र के हैं, कहती है कि मैं भवानी हूँ, तो मैं कैसे मान लूँ कि तुम भवानी है। तो देवी माई समझ गई तो सीधा साधा लड़की है, ये तो बात नहीं समझ रही। तो उन्होंने कहा कि तुम डरना नहीं, मैं अपना पूरा रूप तुम्हें दिखा देती हूँ कि मैं कौन हूँ। तो मुनिया कही ठीक है दिखाइए। तो देवी ने प्रकट करके अपना दुर्गा रूप दिखाया। मुनिया थोड़ा सहमी फिर भी गोड़ लाग लिया। देवी ने तुरंत अपना फिर बुढ़िया का रूप धारण करके मुनिया से बातचीत की। मुनिया से कही कि बेटी मैं तुमसे कुछ सहयोग चाहती हूँ, तो मैं क्या सहयोग दे सकती हूँ? आ तो तुम्हारे माध्यम से मैं एक पुत्र चाहती हूँ। तो मुनिया हबड़ा गई, इसलिए कि वो जात के अछूत थी, चमार जाति से थी। उन्होंने कहा कि माँ मैं तो कुंवारी लड़की हूँ, मुझसे बच्चा होगा कैसे? तो देवी माँ ने कहा कि तुम इस बात का चिंता मत करो, मैं अपने ढंग से तुमसे बच्चा ले लूँगी। तो मुनिया कही कैसे? आ तो मैं अपने शक्ति से तुम्हारे हाथों में दाहिना हाथ में झलका बनाकर उसी से मैं बच्चा ले लूँगी, आ कोई नहीं जानेगा। तो बोली कि कहीं राजा जानेगा, ये क्रूर राजा है, यहाँ का जो राजा है बहुत माने टाइट शासक है, तो कहीं हमको मरवा दे, हमारे जो जातिगत लोग हैं, पारिवारिक लोग हैं, उसको कहीं मरवा दे। देवी माँ ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तब कहा कि ठीक है मैया, जब तुम कहती हो तो देखो, लेकिन हमारी मर्यादा बने रहे, ऐसी ना हो कि हम मारा जाएं, राजा मरवा दे या समाज शिकायत हो, तो इस तरह का काम। तो देवी माँ का कोई चिंता नहीं। तो देवी माँ अपने शक्ति से मुनिया के हाथ में फोड़ा बनाया, उसी से रहसु भगत का जन्म कराया, जिनके चलते इनकी नाम रहसु पड़ा। और देवी में उस बच्चा रहसु जी को लेकर चली गई कौरू के मचा। कौरू के मचा अपने अनुसार पालन पोषण करके देवी माँ ने बाबा को सत्रह अठारह साल के बनाकर शिक्षा दीक्षा अपना भक्ति सब सिखा दिया। उसके बाद यहाँ मुनिया जो थी, रहसु भगत की माँ मुनिया, तो कभी कभी दिमाग में उनको आता था कि देवी माँ आई थी, हमारे हाथ से एक बच्चा बनाया ले गया, बच्चा कैसा हुआ होगा, कितना बड़ा हुआ होगा, इस तरह का वो विचार करते रहते थे। देवी माई तो सारी बातें समझती थी। तो देवी माँ ने एक दिन कहा कि रहसु बाबा को कि तुम चले जाओ अपने देश गांव जहाँ तुम्हारी माँ है मुनिया नाम की, इस जगह पर यानी थावे का परिचय दिया। देवी माई के कहने के अनुसार बाबा यहाँ आ गए। रसुआ एकदम नवयुवक थे। बशर्ते यहाँ जिस दिन पहुँचे तो उस समय बारिश पानी नहीं होने का अकाल पड़ा हुआ था, खेती हुआ नहीं था, तो अन्न हुआ नहीं तो भोजन तो मिलेगा नहीं, जब अन्न नहीं हुआ तो खाएंगे कहाँ। सारे लोग जो जितना यहाँ के जनता थे सब परेशान थे। जब बाबा आए तो किसी किसी ने देखा तो बाबा के पास साधु समझ के आया कि कुछ युक्ति बताएंगे जिससे कुछ पालन होगा, कुछ दिन आदमी जी सकता है। तो यह बात जानकर आए तो बाबा ने देखा कि तो लोगों ने परेशान कर दिया। तो रात में बाबा ने ध्यान धरा देवी माई कौरुक में छावली का, आ तब देवी माई तुरंत प्रकट हो गई। इनके भक्ति से बहुत प्रसन्न थी, जहाँ आवाज़ देते थे वहाँ चली आ गई देवी मैया। देवी मैया के आने के बाद देवी ने पूछा कि क्या बात है, तो बाबा ने सारी बात कहा कि यहाँ अकाल पड़ा हुआ, हमको ऐसे जगह भेज दिए हैं माँ कि भोजन का भी कठिनाई है। तो देवी माई ने कहा कि कोई कठिनाई है, ये घास जो देख रहे हो तुम्हारे कुटिया के अगल बगल जो घास है, इस घास कतरा घास को काटो। अब मैं अपना बाघ और सांप जो होता है देवी के हाथ में वो दे दिया। कहा कि इसी से दौरी करना, बैल के दौरी जैसे होता है वैसे दौरी बना लेना, हमारे शक्ति से चावल निकलेगा, मनसरा नाम का चावल, ये कतरा घास है, वही सुबह में खाना और लोगों में जो बचे बांटना, प्रतिदिन ऐसे करना। देवी माई के आदेश मानकर बाबा नहीं करने लगा। एक दिन की बात है कि एक तो भूखमरी के कगार था, बाबा के यहाँ देवी शक्ति से चावल होता था। तो कहा कि ये कि एक पंडित जी उसी गांव में भीख मांगते हुए आए, तो कौन दे जी किसी के यहाँ जब खाने को ये तो देगा कौन, कैसे कैसे अपना बाल बच्चा जिया रहा है, प्राण जिया रहा है, तो उनको कौन देता। तो किसी ने कहा, बुजुर्ग आदमी ने, कि बाबा ये गांव में भीख मांगने से अच्छा है कि चले जाइए Rahshu भगत के पास, उनको बाघ का दौरी होता है, उसमें से चावल निकलता है, कतरा घास, वही अपना भोजन करते हैं और बांट देते हैं। इसलिए आप चले जाइए वहाँ, आपको ज़्यादा मिल जाए। पंडित जी आ गए वहाँ बाबा के पास, तो बाबा ने दो चार सूप चावल दे दिया। चावल जब दे दिए बाबा तो कहा कि ये पंडित जी की उनको मन में थोड़ा और का इच्छा बना कि अब यहाँ मिल गया, चलते हैं राज दरबार से कुछ मिलेगा तो पाँच सात दिन घूमना फिरना बंद रहेगा, आराम से रहेंगे। बस पंडित जी आ गए राज दरबार में। राज दरबार में आए तो लौंडी जो राजा के होती है तो सब कार्य करता तो वही है। तो जब भिक्षा मांगे तो लौंडी ने दौरी में थोड़ा सा चावल दो चार पैसा धो के दे दिया पंडित जी को। तो देख कर थोड़ा जो इच्छा बना कर आए थे उसका पूर्ति नहीं हुआ, दुखित हुए आ कुछ मने मन क्रोधित हुए। तो लौंडी ने पूछा कि बाबा क्या बात है? तो क्या बात है, हम तो राज दरबार में आए थे कि हमको कुछ मिलेगा बढ़िया से तो हमारा पाँच दिन का भोजन पता ही चलेगा। तुमसे तो अच्छा वो Rahshu भगत हैं जो जात से हमारे बाघ से दौरी करते हैं, जो हमें इतना चावल दिया है, चार सूप चावल दिया है। चावल दिखाए, लौड़ी जब चावल देखी तो उसका माथा चकराने लगा कि ऐसा चावल तो हम लोग आज तक देखे नहीं राज दरबार में, ये कहाँ से चावल है। तो राजा ये लौड़ी जो थी बाबा से पूछने लगी, पंडित जी यानी Rahshu बाबा नहीं पंडित जी से पूछने लगी।
हम्म हम्म।
तो पंडित जी यहाँ दौरी की जो घटना देखे थे सारी बातें वहाँ बता दी। वो कहा कि लौड़ी राजा के पास पंडित जी को भेजवा दिया सिपाही के साथ, जो उसका गार्ड नहीं होता है उसके साथ भेज दिया।
हम्म हम्म।
ये बात देखे चावल राजा देखे, सब लोग देखा, वहाँ जो दरबारी थे बाबा से पूछे तो बाबा ने बता दिया, कहा कि ठीक है जाइए पंडित जी आप। रात में गुप्तचर जो होता है राजा को उसको भेजकर जहाँ भवानीपुर में दौरी जो होता है वहाँ चेक कराया कि ये बात सत्य है कि पंडित जी ढोंग ढकोसला बतिया रहे हैं। तो रात में तो देवी माँ का स्मरण करने के बाद सारी चीज़ें उपलब्ध हो जाती है Rahshu बाबा का। दौरी उड़ा तो गार्ड जब सो गया वो गुप्तचर जो देखा तो कहा कि अरे बाप रे बाप, तो बड़ी भयंकर सब बाघ है, सांप है। भागे भागे आया, राजा से कहा कि बात सही है। तो राजा भी वहाँ जाकर देखे घोड़ा से, वो भी डर गए, चले। अगले दिन राजा मनन सिंह जो थे यहाँ का राजा, जो आज से अढ़ाई हज़ार वर्ष पहले की घटना हुई थी, तो वो राजा कहा किए कि बाबा को बुलवाए इसी धरती पर जहाँ आज हम लोग बैठे हुए हैं या मंदिर है, तो इसी जगह दौरी करा कर देखे। दौरी देखने के बाद पूर्वतः चावल वावल सब निकलने लगा, जो आप अभी मूर्त रूप में देखे तो सब वास्तविक था उसमें देवी के स्मरण के बाद।
हम्म।
तो अब कहा राजा ने कि बाबा ये तो बिल्कुल सत्य है, ये सब होता कैसे है? तो बाबा ने कहा कि देवी के शक्ति से होता है, देवी के मैं भक्त हूँ, देवी का पुत्र भी हूँ, देवी ने हमें वो शक्ति दिया है, आशीर्वाद दिया, उसी से सब हो रहा है। तो राजा कहा कि मैं भी देवी को पूजता हूँ, लेकिन मेरी देवी मैया ऐसे कोई शक्ति नहीं दी है, तो उस देवी को दिखाइए। तो बाबा सोचने लगे, समझाए, लेकिन राजा बुझा नहीं, बार बार देखने ही की जिद करता है। बाबा ने कहा कि दैविक शक्ति को देखा नहीं जाता है, प्रत्यक्ष अनुभव करने की चीज़ है। लेकिन राजा नहीं समझ पाया ये बात। बहुत कहने सुनने के बाद बाबा को मार देने, भक्सी देने, राजदंड जो नहीं होता है कुल, उस हिसाब से बहुत तड़ना देने को कहा। बाबा कहे कि इससे अच्छा है कि दिखा देने में भलाई है, भले ही इसका जो हो हमारा जो नहीं तो जो मेरे नागरिक हैं या पारिवारिक लोग हैं, इस सबको कटवा जलवा देगा, बख्शी झुकवा देगा, तो इससे अच्छा है कि मेरे सिरे ही जो होगा होगा। तो बाबा ने कहा कि ठीक है, देवी मैया का सुमरन किए, कोरक मछाई देवी मैया चली कलकत्ता, पटना, यामी, सिमरौनगढ़, इधर होते हुए घोड़ा घाट आई। घोड़ा घाट आने के बाद देवी ने हर जगह से चेतावनी दिया कि राजा को समझाइए। बाबा ने समझाया लेकिन माना नहीं राजा। तो घोड़ा घाट से देवी ने थोड़ा दुखित हो गई।
तो आंधी तूफान क्रोध में भेजा तो धरती कांपने लगा, डोलने लगा, भूकंप नहीं होता उस राजा कहीं बिल्डिंग करा, बाबा कहे कि देखिए देवी का ही प्रकोप है। राजा कहा कि अरे बाबा हमको काहे लिए भरमा रहे, ऐसा प्राकृतिक आपदा आंधी तूफान आता है, ये देवी का कोई खेल तमाशा नहीं है, आप दिखाइए, अन्यथा आपका हत्या करने में कोई समय की देरी नहीं है। बाबा कहे कि ठीक है, ऐसे मरना है वैसे मरना है। देवी माँ से कहे कि मैया ही मानेंगे नहीं, तो देवी माई वही चली। अब पूरा ये जो जंगल देख रहे हैं ना, सब पंचानवे एकड़ में राजा का मदन सिंह का बिल्डिंग था, सब ध्वस्त कर दिया, जैसे भूकंप में नहीं होता पूरा ढा जो है उसी बिल्डिंग पर जंगल जो देख रहे हैं, थावे का जंगल है। और देवी मैया आई या बाबा के यानी Rahshu बाबा के हृदय में प्रवेश करके मस्तक फाड़ कर राजा को दर्शन दिखाया। जो कंगन आप लोग सामने देख रहे हैं, सामने जो बाबा का कंगन देख रहे हैं माथा पर ना, इतना ही देवी दर्शन दिया राजा को। राजा उसके बाद मर गए। अब देवी ने बाबा से कहा कि बोलिए देवलोक भेजे, तो बाबा बोले कि नहीं भैया, जब आप यहाँ रहने का निर्णय ले चुके हैं तो मैं भी आपके सेवा में रहूँगा, आपके साथ रहूँगा। तब से देवी और रहसू बाबा दोनों एक साथ यहाँ हैं। ये बाघ दौरी यानी रहसू भवानी मंदिर जो है डबल शक्ति में है, एक मैया का एक बाबा का भक्ति का शक्ति। ये शक्तिपीठ जगह है, पावरफुल है, आज भी और कल भी था। जितना वो दिन था उतना आज भी यहाँ है। अगर नहीं विश्वास है तो अपने सही मन को तौल कर, कंट्रोल करके, मन चित्त को एकत्रित करके कोई भी चीज़ कामना है जो करके देखिए, अगर नहीं होता तो आप विश्वास रखें या ना रखें, वो आपके ऊपर है। ये हम लोगों ने तो देखा है।
चलिए, रहसु भक्त रहषु की जय।
जय।
और हमारे दर्शक यहाँ भी, यहाँ भी जो हमारे आ गए हैं भक्त लोग, तो इनका भी एक बार जयकारा लगाइए आप सभी लोग।
बोलिए दर्शु, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए।
भक्त बाबा जयकारा जय, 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 जय।
Rahshu Baba Ki Rahshu Baba Ki रहसु भवानी की रहसु भवानी की
तो ये अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ और बाबा ने जो कहानी बताई है, देखिए इसकी वास्तविकता, इसकी वास्तविकता को आप महसूस करेंगे। बाबा ने कहा कि यहाँ पर जो बातें हुई हैं इसको महसूस करने की बात है, और जब हम आप इसे महसूस करेंगे तब आपको इसके यहाँ की भव्यता नज़र आएगी। तो आज मैं दर्शकों को यही कहूँगा कि देखिए मैं आपको दिखा चुका हूँ। बाबा आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी वर्तमान सबसे कठिन काम पुत्र प्राप्त करना होता है। जो आशीर्वाद लेके यहाँ से औरतें सब गई, जिसको बाल बच्चा नहीं, वो अपना बच्चा लेकर यहाँ आई है, दिखाती है कि बाबा ये यहाँ का आशीर्वाद से हमें बच्चा हुआ है, लड़का है लड़की है। अभी वर्तमान पटना से चार गो कॉल आया ऐसा कि बाबा जो आशीर्वाद हम ले गए हमें पुत्र हो गया।
जी जी
तो हम लोग बोले कि अभी मत आना, साल भर के बाद यहाँ आना।
अब इससे साक्षात दुनिया में कौन सी कठिन संपत्ति है कि नहीं मिलेगी। जब इतना कठिन चीज़ मिल गया, आ, एक नहीं दस पंद्रह से ऊपर की प्रमाण है।
जरूर जरूर जी जरूर बाबा। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल पर अपनी बात को रखने के लिए और भगवान से जुड़े हुई हर बात को बताने के लिए। धन्यवाद।
कल्याण हो आप लोग।
तो आप दर्शकों का भी बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं आपके माध्यम से ज़रूर ये कहूँगा कि आप सभी हमारे दर्शक भी अपनी मन्नत, आप यहाँ चूँकि मैं मंदिर से सीधे आपको दर्शन करा रहा हूँ तो आप उसे देखें, महसूस करें और भगवान से मांगें। भगवान हर जगह होते हैं, जैसा हम महसूस करते हैं हम सभी। क्या बाबा, अगर कोई लोग वहाँ से भी अगर मन्नत करेंगे तो उन्हें पूरी पूर्ति मिलेगी।
मिलेगा, पूर्ण एकत्रित ध्यान होना चाहिए। घर से भी आप मांग सकते हैं तो आपकी मनसा पूरी होगी, ये श्योर है।
ध्यान की एकाग्रता जी, तो ध्यान की एकाग्रता के साथ जब आप भगवान से मांगेंगे तो ज़रूर आपकी मन्नतें पूरी होगी। तो इसी आशा के साथ मैं आप दर्शकों से ज़रूर कहूँगा कि आप लोग जुड़े रहें। ऐसी खबर हम लोग लेकर आते रहते हैं। और सामाजिकता मैं बार बार कहूँगा कि भक्त जो जो भक्त रहषु जिनको हम लोग आज याद करते हैं, जिनकी हम लोग पूजा करते हैं, वो समाज के लिए उन्होंने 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 जी जी वो समाज के लिए वो सारी वो वो देखिए ऐसे यहाँ पर जो देख रहे हैं ये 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 वही वही रहषु जो भक्त रहषु थे, उन्होंने जो वो, वो घास से जो अन्न को निकालने का जो जो विधि था, देखिए सांप का जो माता जी ने उन्होंने दिया था और ये और ये बाघ जो माता जी की सवारी के रूप में हम लोग देखते हैं तो वो उनको दिया गया था। और उसका वो और वो एक एक खंभा देख रहे हैं आप साथ में, उसी में नाग में उसमें लिपटे हुए हैं और इधर से बाघ जब घूमते थे तो उसमें से अन्न निकलता था। तो आज मैं दर्शकों को यही कहूँगा कि देखिए हम सभी अभी आज भी हम लोगों की जो जो एक लिमिटेशन है, हम लोग भी को भी धरती छोड़ करके जाना ही पड़ेगा, चाहे कोई कितना कितना भी लोग कितना भी समझदार है, कितना भी पढ़ा लिखा है या कितना भी कुछ भी है, हम लोग इस धरती पर आए हैं तो समाज के लिए कुछ करने के लिए आए हैं, बेहतर करने के लिए आए हैं। और वो वो बातें आज आज अढ़ाई सौ साल और की बात या या अढ़ाई हज़ार वर्ष की बात या पुरानी की से पुरानी की कहानी की बात वही आएगी। तो आप सभी दर्शकों के लिए मैं ज़रूर कहूँगा कि आप सभी, हम सभी हम सभी मिलकर इसी सामाजिकता का परिचय दें, जैसे भगवान और भक्त रहषु जी ने दिया था समाज के लिए, अपने आप को बलिदान कर दिया, समाज को बचाने के लिए अपने आप को बलिदान किया, माता को बुलाया। और जो मान्यताएं हैं आज भी ये मान्यताएं मानने योग्य हैं, हम सभी को महसूस करना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं आप दर्शकों के लिए प्रसाद भी यहाँ पर ग्रहण करूँगा, बाबा ने याद किया है तो प्रसाद भी हम लोग यहाँ पर ले रहे हैं और आपके नाम से भी हम लोग ये ले रहे हैं प्रसाद। तो इस तरह देखिए यहाँ पर आए हुए सारे भक्त हैं और और ये यहाँ पर बड़ी एनर्जी मिलती है। आप दर्शकों को मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि ये ये जो ये जो मंदिर है इसमें यहाँ आने के बाद बहुत एनर्जी मिलती है। पहले भी आने का मुझे मौका मिला और इस बार मैं आप खास कर आप दर्शकों के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ कि आप लोग भी यहाँ दर्शन कर सकें और हमारे जितने भी जितने भी चैनल से जुड़े हुए जितने भी हमारे दर्शक हैं वो सारे दर्शक आप दर्शन कर सकें। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं और ये यहाँ पर प्रसाद का वितरण हो रहा है, भक्त यहाँ पर आ रहे हैं।
और सभी लोग भगवान का जयकारा लगा रहे हैं। तो मैं दर्शकों से ज़रूर कहूँगा कि आप लोग भी ऐसे ही आएँ, जब भी मौका मिले आप आएँ। और ये ये गोपालगंज जिला के थावे जो एक जगह है, आपको बहुत ही प्रचलित है। ऐसा इसमें कहीं किसी से पूछने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। एक बार आप वहाँ से चलेंगे तो सीधे आपको सारा कुछ लिख दिख जाएगा। तो उसके माध्यम से आप यहाँ पर आ जाएं और भगवान का स्मरण करें, यहाँ पर यहाँ की एनर्जी को महसूस करें। और ये बाबा का प्रसाद भी हम लोग ये महसूस कर रहे हैं कि यहाँ पर आइए, आप ही सब लोग आ जाइए। मैं दर्शकों को जरूर कहूँगा कि आज के लिए देखिए, आज के लिए चूंकि यहाँ पर दर्शकों की भीड़, हमारे जो यहाँ पर भक्त हैं उनकी भीड़ है, तो हम आप दर्शकों के लिए कहूँगा कि आज के लिए बस इतना ही। और मैं मैं आपसे ज़रूर ये ज़रूर ये कहना चाहूँगा कि देखिए, ये हर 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 सारी बातें जो जो बताई गई हैं, जो जो आपको समझाई गई हैं या जो आपको बता या अभी मैं बताया हूँ, ये ये सारी कहानी, ये कहानी का जो रूप है, वो कहानी का रूप एक वास्तविकता से जुड़ी हुई है। और इसको लेकर इसको लेकर आप आप सभी को आ, आप रमेश जी आप इधर आ जाएं, इधर आ जाएं एक बार, आ, एक तो इस इस सभी को लेकर आप महसूस जब करेंगे तो महसूस करेंगे तो बेहतर आपको आप आप देख देख पाएंगे कि देखिए, मैं आप दर्शकों के लिए ये मैं ज़रूर ज़रूर मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग आप लोग यहाँ पर आए और यहाँ की जो जो दिव्यता है, यहाँ की जो भव्यता है, उसको आप महसूस करें। और सामाजिकता की बात जो मैं बार बार कहता हूँ कि सामाजिक सरोकार, समाज से जुड़ी हुई बात, हम सभी मनुष्य एक सामाजिक प्राणी हैं और इसकी जो जो परिभाषा है उसको ज़रूर हम लोग बार बार दोहराते रहें तो ये बहुत ही बेहतर रहेगा। देखिए, जहाँ पर माता जी हैं, महन जी हैं, सभी लोग यहाँ पर आकर के और भगवान का स्मरण करती हैं और प्रसाद लोग ग्रहण करते हैं। तो आज मैं दर्शकों के लिए ज़रूर मैं यही यही कहना चाहूँगा कि ये आइए, इधर आइए, इधर आइए, एक एक इधर आइए। देखिए, मैं मैं आप दर्शकों के लिए मैं मैं जो ये ग्रहण जो मैं कर रहा हूँ, तो ये आप सभी दर्शकों के लिए जो मैंने भी मन्नत मांगी है कि हमारे जितने भी दर्शक हैं खुशहाल रहें, बढ़िया रहें, तंदुरुस्त रहें और बाबा का आशीर्वाद
मंगल हो सब, सब मंगल हो, सबको मंगल कामना हो, सब सुखी रहे।
जी, सबकी मंगल कामना, सबकी मंगल कामना के साथ हमारे कैमरा पर्सन रमेश कुमार के साथ मैं हूं अभिषेक। लेकिन मैं आप जरूर मैं आपको कहना चाहूँगा, यदि आप इस कार्यक्रम को पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर देख रहे हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर Facebook पर देख रहे हैं पेज को लाइक कर लें, instagram पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं, Twitter पर भी आप हमें फॉलो कर जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ हम लोग ने व्हाट्सअप का ग्रुप बना लिया है, ये नंबर है six two zero six six one double zero six zero, उस पर आप मैसेज करें, हम आपको संबंधित ग्रुप में जोड़ने का प्रयास करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। कैमरा पर्सन रमेश कुमार के साथ मैं हूँ अभिषेक आनंद, Chaupal Samachar के लिए धन्यवाद।